अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ Kate Masalon Ka Gosht की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। गोश्त तो हम बहुत तरीके से बनाते हैं, लेकिन एक बार इस तरीके से Kate Masalon Ka Gosht ज़रूर बनाकर देखना, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी लगता है। इंशाल्लाह ये रेसिपी आपको पसंद आएगी। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। Kate Masalon Ka Gosht बनाने के लिए मैंने आधा किलो गोश्त ले लिया है और साथ में मैंने यहाँ पे दो नलियाँ ले ली है। आप अगर नहीं लेना चाहते नलिया तो आप स्किप कर दीजिए, गोश्त ले लीजिए। अच्छी तरीके से धो लेना है। धोने के बाद अब हमें यहाँ पे कुकर ले लेना है। इसमें हम डालेंगे तीन बड़े चम्मच तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाता है तो इसमें हमें कुछ गर्म मसाले डाल देने हैं। तो यहाँ पे मैंने गर्म मसालों में तीन इलायची, एक काली इलायची, तीन से चार दालचीनी के टुकड़े और तीन चार लौंग ले ली है। साथ में ही दो तेज़ पत्ता डाल देंगे। गर्म मसालों को डालने के बाद इसमें हमें डाल देना है प्याज। तो ये मैंने दो बड़े साइज़ की प्याज ली है जिसको रफली कट किया है। प्याज डाल देंगे। प्याज डालने के बाद प्याज को अच्छे से भूनना है और प्याज को तब तक पकाना है जब तक प्याज सॉफ्ट नहीं हो जाती। प्याज को ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बस सॉफ्ट कर लेंगे। तो देखिए जैसे ही इस तरीके से प्याज सॉफ्ट हो जाती है, अब इसमें हमें डाल देना है गोश्त। तो यहाँ पे मैंने bade ka gosht लिया है, आप चाहिए तो मटन भी यूज़ कर सकते हैं। गोश्त डालने के बाद हमें यहाँ पे इसे अच्छी तरीके से प्याज के साथ तीन से चार मिनट तक हाई फ्लेम पर अच्छे से भूनना है। जितना आप अच्छे से भूनेंगे उतना यहाँ पे गोश्त की स्मेल जो है वो ख़त्म होती जाएगी और साथ में प्याज भी अच्छे से गल जाएगी। तो देखिए हमने गोश्त को अच्छे से भून लिया है तीन चार मिनट के लिए। इसके बाद हमें इसमें डाल देना है लहसुन और अदरक। तो यहाँ पे मैंने आठ से नौ लहसुन को बारीक बारीक कट कर लिया है। साथ में ही छोटा सा टुकड़ा अदरक का उसे भी मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। अदरक लहसुन डालने के बाद इसमें हमें डाल देना है दो टमाटर। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को रफली कट किया है, इसे भी डाल देंगे। साथ में ही डाल देंगे एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। अब अपने टेस्ट के हिसाब से हम इसमें डाल देंगे नमक। इतनी चीज़ें डालने के बाद अब हमें यहाँ पे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है सभी चीज़ों को। और अदरक लहसुन हमने इसमें ऐड किया है और हल्दी, तो उसके साथ हमें यहाँ पे गोश्त को खूब अच्छे से तीन चार मिनट भूनना है। साथ में जो हमने टमाटर ऐड किया है वो भी सॉफ्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं टमाटर जो है अच्छा सॉफ्ट हो चुका है और साथ में हमने यहाँ पे हल्दी के साथ गोश्त को अच्छे से भून लिया है। तो अब इसमें हमें डाल देना है पानी। मैं यहाँ पे दो ग्लास पानी डाल रही हूँ। दो ग्लास पानी डाल के मिक्स कर लेंगे एक बार, ताकि सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। और बस कुकर का ढक्कन लगाकर हम यहाँ पे गोश्त को पकने के लिए रख देंगे। तो सबसे पहले हाई फ्लेम पर एक सीटी आने देना है। जैसे ही एक सीटी आ जाती है तो फ्लेम को लो कर देना है और लो फ्लेम पर हम तकरीबन अठारह से बीस मिनट तक पका लेंगे।
तो जब तक गोश्त गल रहा है तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने ले लिया है एक चम्मच ज़ीरा, दो चम्मच यहाँ पे मैंने अखी धनिया ले ली है, साथ में ही पाँच से छः सूखी लाल मिर्च, ये तीखी वाली लाल मिर्च है, एक चम्मच मैंने काली मिर्च ले ली है और आधा चम्मच सौंफ। तो यहाँ पे सभी जो मसाले मैंने लिए हैं वो घर के खाने के चम्मच से लिए हैं। सभी मसालों को तवे पर डाल देना है और तवे पर डालने के बाद हमें इसे हल्का हल्का सा बस भून लेना है, ज़्यादा नहीं भूनना है, कलर नहीं चेंज होने देना है। हल्का हल्का सा भून कर इसे हम निकाल लेंगे। निकालने के बाद जैसे ही ये ठंडा हो जाता है तो इसका हमें मसाला पीस लेना है। तो ये देखिए मैंने दरदरा सा मसाला पीस कर तैयार कर लिया है। इस तरीके से हमें मसाला दरदरा सा पीसना है, बिल्कुल बारीक नहीं करना है इसे। तो मसाला हमारा रेडी हो गया है और देखिए यहाँ पे मुझे तकरीबन 18 से 20 मिनट हो चुके हैं और हमारा गोश्त जो है वो बहुत अच्छे से गल चुका है। तो गोश्त अच्छे से गल गया है। अब इसमें हम डाल देंगे तीन से चार हरी मिर्च, एक चम्मच छोटे चम्मच से डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च। ये सिर्फ मैं कलर के लिए डाल रही हूँ ताकि अच्छा लाल कलर आए, लेकिन अगर आपको नहीं डालना तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। साथ में ही एक छोटा चम्मच हम डाल देंगे गर्म मसाला। इसके बाद जो हमने धनिया, ज़ीरा, काली मिर्च, सौंफ का मसाला पीसकर तैयार किया था दरदरा सा, ये मसाला हमें ऐड कर देना है। मसाला डालने के बाद अब हमें यहाँ पे सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करके आप चेक कर लीजिए, नमक कम लग रहा है तो डाल दीजिए। मुझे नमक बिल्कुल सही लग रहा है तो मैं यहाँ पे नमक नहीं ऐड कर रही हूँ। बस इसे हम तीन से चार मिनट तक और लो फ्लेम पर पका लेंगे। तो देखिए लो फ्लेम पर मैंने तीन से चार मिनट तक तकरीबन पका लिया है ताकि जो हमने इसमें मसाला ऐड किया था उसका टेस्ट जो है वो पूरी तरीके से गोश्त में आ जाए। बस एंड में हम एक मुट्ठी हरी धनिया बारीक कट करके डाल देंगे और इसे मिक्स करके सर्व कर लेंगे। अगर आपको Kate Masalon Ka Gosht की ये रेसिपी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।